शेहनास कॉर्गिल को आज तक घर के अंदर कभी भी परिशान या उदास नहीं देखा गया है चाहे शेहनास को रोते हुए देखा गया हो लेकिन वीकेंड के वार में घरवालों का ऐसा रियाक्शन देख कर शेहनास काफी जादा उदास हो गई थी दरसल हुआ ये था कि सल्मान खान ने ब्लैक हर्ट गेम करवाई जिसमें कोशन ये था कि शेहनास और माहिरा में से कौन जैलस फील करता है जिसमें सधार्थ को छोड़ कर सबने शेहनास के दिल में जैलस बताई जिसके बाद जब सल्मान खान ने कहा कि सना जब सब बोल रहे हैं तो हाँ तुम जैलस हो उस बात को शहनास ने इतना दिल से लगा लिया कि शहनास ने सल्मान खान की बात भी नहीं सुनी और बाहर चली गई जिस वज़े से पूरे वीकेंड के वार में शहनास गिल अंदर नहीं आई जिसके बाद सिदार्थ शहनास को मनाने के लिए गए गर के सभी सदस से खाना खा रहे होते हैं लेकिन शहनास ने खाना नहीं खाया होता तो सिदार्थ शहनास को मनाते हैं और कहते हैं कि सना खाना खाले तूने कुछ नहीं खाया है सिधार्थ शेहनास के लिए चिकन भी लेकर आते हैं शेहनास कहती है कि मुझे नहीं खाना तू जा यहां से मुझे अपनी शकल मत दिखा जिसके बाद सिदार्ट पूछते हैं कि मतलब जब तक तु यहाँ है तब तक अब कुछ नहीं खाएगी शेहनास कहती हैं कि मुझे नहीं खाना मुझे बहुत गुसा आ रहा है अगर मैं आज चली भी जाती ना तो सब यहीं बोलते कि अच्छा है चली गई इतनी जादा ओवर एक्टिंग करती है शेहनास कहती हैं कि लोग कहते हैं कि मुझे ओवर कॉन्विडेंस है ऐसा कुछ नहीं है बस मुझे जो प्यार मिला मैंने वो बोल दिया लेकिन आज जो सल्मान सर ने मुझे समझाया वो मुझे समझ आ गया है चिदार्थ शेहनास से पूछते हैं कि क्या समझ आया लेकिन लग तो रहा है कि तुझे कुछ समझ नहीं आया सच में सर ने मुझे जो समझाया वो मुझे समझ आ गया है ऐसा कहते हुए शेहनास कौरगल दिखाई दी है अब देखना ये है कि सल्मान खान की बातों को शेहनास कितना जदा ध्यान रखेंगी ये सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल न भूले ताकि आप तक पहुँचता रहे हमारा हर लिटेस्ट अपडेट